कहानी सुनते हैं आज प्यारे दोस्तों एक परिवार था उसमें दो प्यारे प्यारे बच्चे थे एक बड़ी लड़की थी उसका नाम मीना था उसका एक छोटा भाई था जिसका नाम उज्वल था दोनों एक साथ खेलते एक साथ पाक जाते और एक साथ अपनी समक्सिया को सुल जाते थे परिवार में जो भी समान या उपहार आता था वो सोड़ पथम छोटे बच्चे उज्वल को दिया जाता था इन सब चीजों को देखके मीना थोड़ा व्यथित रहने लगी थोड़ा परसान रहने लगी उसकी परसानी को देखके उसके माता पिता भी परसान रहने लगे जिसका असर पुरे परिवार पर पढ़ने लगा खुसहाली कम होती गई फिर इस परिवार ने एक उसहाल परिवार को देखा उन्होंने पूरी कहानी सुनी उनकी समस्या को जाना और उनको समझाया कि ये अधिकार की लड़ाई है इतना समझने के बाद उन्होंने जो भी उपहार आया क्योंकि मीना बड़ी थी उसको दिया और वो उपहार वो अपने छोटे भाई उजवल को साथ शेयर करते थी इससे मीना भी खुश रखने लगी क्योंकि जो भी उपहार आता था वो अपने भाई को अपने से ज़्यादा ही देती थी क्योंकि वो अपने भाई से ज़्यादा प्यार करते थी जैसे ही ये अधिकार समझ में आया परिवार खुश रहने लगा कहानी सुनने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंद आई है तो इसे सब्सक्राइब, लाइब और शेर प्रूब देए है